Good morning student, welcome to EDUFLY JEE-NEET। तो मेरे प्यारे बच्चों, अपन EMI और AC का सीरीज पढ़ रहे हैं, आज सेकेंड लेक्चर है। तो बात करते हैं आपके पास डायरेक्शन ऑफ, कल अपन लेक्चर 1 में बात किए थे डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट कैसी होगी। अकॉर्डिंग टू लेंज लॉ जो भी इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन ऐसी होनी चाहिए, the direction of induced current in such a way that it try to oppose the cause by which it produce it. यह उस कारण का अपोज करती है जिसके कारण ये जनरेट हो रही है। तो अगर हम बात कर रहे हैं, सपोज एक लूप है, थोड़ा रिवाइज करा दे कि एक लूप है, ये करंट है, आई ऐसे बह रही है, तो मुझे पता है कि ये कैसी करंट है, ऐसे है, मतलब मैग्नेटिक फील्ड ऊपर, इस वाले वायर में मैग्नेटिक फील्ड ऊपर, देखे जितने भी वायर्स होंगे बहुत सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होंगी, सब पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसी हैं, this is up side. अगर ऊपर हैं तो नीचे से कहीं से आ तो रही होंगी, इसका मतलब यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या हो रही हैं, इंटर हो रही हैं और यहाँ से एग्जिट हो रही हैं। तो एक कॉन्सेप्ट से बात करते हैं, सपोज एक लूप आपके पास रखी गई है, ऐसे माने कि सर हमारे पास ये लूप रखी गई है, ये दूसरी लूप रखी गई है, ऑलराइट। तो इस पहली वाली लूप में करंट जो है ऐसे है, वो भी करंट इंक्रीज हो रही है, करंट ऐसे है कि एंटी क्लॉकवाइज, कैसा एंटी क्लॉकवाइज, और वो भी ऐसे चल रही है ऐसे, इसकी वजह से इस सेकंड वाली लूप में मैग्नेटिक फील्ड अंदर होगा कि बाहर। देखो मैग्नेटिक फील्ड ऐसे, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसे देखे तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आपके पास निकल रही हैं, यहाँ से निकलेंगी और यहाँ पे इंटर होंगी या अंदर जाएंगी। तो यहाँ पे मतलब मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या हो रही हैं, इंक्रीज हो रही हैं। क्यों इंक्रीज हो रही हैं? क्योंकि करंट इंक्रीज हो रहा है। अगर करंट इंक्रीज हो रहा है इसका मतलब मैग्नेटिक फील्ड लाइंस यहाँ क्या हो रही हैं, इंक्रीज हो रही हैं। और अगर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इंक्रीज हो रही हैं तो डायरेक्शन ऐसी होनी चाहिए जो अंदर के बढ़ने का अपोज करे। तो कैसे होगा, एंटी क्लॉकवाइज। तो डायरेक्शन कैसे हो जाएगा, anti clockwise. Direction of induced current क्या हो जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज। तो ये कॉन्सेप्ट है। अगर एक क्वेश्चन से, this is question number 1, question number second से बात करें, ये आपके पास सपोज एक लूप है, इस बार करंट ऐसे चली, लूप को यहाँ पे रख दिया। अब बताएं डायरेक्शन इस बार करंट की, ये प्राइमरी लूप है जिसकी वजह से करंट मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगा या घटेगा। देखते हैं कि करंट डिक्रीज हो रही है, करंट is decreasing. इसका मतलब क्या है कि अगर ऐसे चल रही है करंट ऐसे, मतलब मैग्नेटिक फील्ड अंदर है। अगर यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड अंदर है तो यहाँ पे बाहर निकल रही होगी। इस बात को समझ लें, जैसे यहाँ पे बता रहा हूँ कि यहाँ से इंटर होगी तो यहाँ से नीचे से एग्जिट भी होगी, मतलब यहाँ से क्या हो रही है, बाहर निकल रही है तो यहाँ अंदर घुस भी रही होगी। तो यहाँ पे इसका कहने मतलब कि अगर इसके लूप के अंदर मैग्नेटिक फील्ड इनसाइड है तो यहाँ से बाहर भी निकल रही होगी। तो इसका मतलब बाहर निकलना क्या हो रहा है, आई क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, आई डिक्रीज हो रहा है, इसका मतलब बी डिक्रीज हो रहा है बाहर की तरफ। तो बाहर की तरफ बढ़ना चाहिए, तो बाहर की तरफ बढ़ेगी कब, जब एंटी क्लॉकवाइज होगी। जब कैसी होगी, एंटी क्लॉकवाइज, तभी बाहर की तरफ बढ़ेगी, तो एंटी क्लॉकवाइज। ऑलराइट, अगर मान लें कि यही सेम क्वेश्चन होता, सपोज सर सब कुछ सेम होता, करंट बढ़ने घटने के बजाय अगर बढ़ता, इसका मतलब मैं बोलता कि मैग्नेटिक फील्ड आउटसाइड क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है आउटसाइड। तो फिर आंसर क्या हो जाता, फिर आपका आंसर क्या हो जाता कि जो बाहर तरफ बढ़ रही है उसको घटना चाहिए, उसको घटेगी कब, जब ये करंट कैसे चलेगी, क्लॉकवाइज चलेगी। ये कॉन्सेप्ट है, जब करंट कैसे चलेगी, क्लॉकवाइज चलेगी। ऑलराइट, तो अब ये बेसिक कॉन्सेप्ट था कि direction of induced current, direction of induced current. अब बात ये आती है सर कि इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन तो आ गई, अब सेकंड जो है वो मैग्नीट्यूड ऑफ इंड्यूस्ड करंट है। क्या है, magnitude of induced current. Basically magnitude of induced current क्या है, कैसे है, वो बात कर रहे हैं फैराडेज लॉ की। कौन से लॉ, Faraday's law. लिखिए, write it down, Faraday's law, Faraday's law, Faraday's law according to his experiment, इन्होंने बोला था कि जो ईएमएफ होगा, जो भी ईएमएफ होगा minus d phi by d t, या जो ईएमएफ का मैग्नीट्यूड होगा वो mod d phi by d t, या निगेटिव हो चाहे पॉजिटिव तो d phi by d t, negative positive सिर्फ आपको डायरेक्शन बताता है। इसका मतलब जो ईएमएफ की वैल्यू होगी वो क्या होगी, d phi by d t होगी। इन्होंने ये कहा the rate of change of flux gives you EMF in the coil. क्या बोला, the rate of change of flux gives you EMF in the coil. Suppose आपके पास एक कॉइल थी, क्या थी, कॉइल, इसमें करंट ऐसे चल रहा था, एक कॉइल यहाँ पे रखी थी, ठीक। तो मुझे पता है कि ये एंटी क्लॉकवाइज चल रही है करंट, तो मैग्नेटिक फील्ड बाहर, तो यहाँ पे अंदर जा रही होगी, मैग्नेटिक फील्ड इनसाइड बढ़ रही थी। इस वायर का resistance let us suppose small r है, क्या है, small r. This is loop which is placed Side by the circular loop, ठीक, इस सर्कुलर लूप के बगल रखी गई है, जबकि इसमें करंट नहीं बह रही है, लेकिन इंड्यूस्ड करंट आएगी। कैसे आएगी, क्यों आएगी, वो देखते हैं। क्योंकि करंट यहाँ पे अगर देखें तो मैग्नेटिक यहाँ पे करंट ऐसे ऐसे चले तो मैग्नेटिक फील्ड बाहर, यहाँ पे अंदर, अंदर की तरफ बाहर, तो बाहर तरफ अंदर, ऐसे समझें, अंदर की तरफ तो बाहर, तो बाहर तरफ अंदर, तो ऐसे घुसे, ऐसे यहाँ से निकलेगी तो यहाँ इंटर करेगी। इसका मतलब अगर आई इंक्रीज कर रही है तो बी भी इंक्रीज कर रहा होगा। अगर बी अंदर की तरफ इंक्रीज कर रहा होगा तो इसका मतलब कैसे चलेगी, क्लॉकवाइज चलेगी। तो ये तो मुझे सॉरी एंटी क्लॉकवाइज चलेगी, ये तो मुझे समझ में आ गया सर, एंटी चलना चाहिए। अब इसका मैग्नीट्यूड क्या होगा, इसकी डायरेक्शन क्या होगी, डायरेक्शन तो हम बता दिए। मैग्नीट्यूड क्या होगा कि यहाँ पे अगर मान लें कि यहाँ पे इस तरीके से लूप में, अब यहाँ पे B की वैल्यू यूनिफॉर्म, अगर ये मान लें कि बहुत पास में है तो B into magnetic field जो भी है, B into area, area of this coil, flux की वैल्यू क्या लिखेंगे, d phi by d t, d phi by d t। तो d phi की जगह B into A, B vector dot A vector divided by d t, ये आपके पास EMF हो जाएगा। क्या हो जाएगा, EMF, B dot D A। तो इसकी वैल्यू क्या है, B into ए। अब यहाँ पे कभी कभी आई को जो है फंक्शन बना देते हैं कि suppose I the function of some time, या मैग्नेटिक फील्ड को ही B equal to B naught T square, अगर ऐसे है कि मैग्नेटिक फील्ड भी फंक्शन है इसका, magnetic field is the function of time, तो यहाँ पे वैल्यू क्या हो जाएगी, बी के जगह B naught T square, area कितना हो जाएगा, एरिया अगर इस लूप का रेडियस are है, छोटा आर, तो पाई आर स्क्वायर. इस लूप का एरिया नहीं कंसीडर करेंगे क्योंकि हमें इसमें EMF induce हो रहा है तो इसका एरिया कंसीडर करेंगे। अच्छा, बी और ए के बीच का एंगल देखें तो अगर मान लेते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे एरिया वेक्टर आउटसाइड है, मैग्नेटिक फील्ड अंदर, तो एंगल बनाया 180 का, कितना 180 का एंगल बनाया, 180 मतलब cos 180 अगर यहाँ पे रखेंगे तो वैल्यू क्या आ जाएगी, cos of 180 अगर वैल्यू रखें तो -1, चूंकि हमें मॉड लगा है तो मॉड क्या करेगा, इसको नेगेटिव को क्या कर देगा, पॉजिटिव। तो अगर यहाँ पे बी not तो मेरा कॉमन आ गया, पाई आर स्क्वायर भी कॉमन आ गया, तो d by d t of T square, d by d t of T square, तो इसकी वैल्यू क्या हो गई, B naught pi r square into 2t। ये आपके पास क्या आ गया, EMF आ गया। क्या आ गया, EMF। जो इसमें चूंकि करंट तो ऐसे है नहीं कि बगैर बैटरी के करंट बह रही है, कुछ तो EMF लगा होगा, इसको बोलते हैं induced EMF। This is the according to Faraday's law we can easily find out the magnitude of induced EMF, induced EMF value क्या आ रही है, B naught pi R square into 2T। तो ये आपके पास, अब मुझे पता है कि इसको कैपिटल आर मान लेंगे रेजिस्टेंस। अब मुझे पता है कि अगर इंड्यूस्ड करंट लिखना होगा, क्या लिखना होगा, induced current, induced current, induced current क्या होता है, induced EMF, induced EMF divided by resistance, resistance of the coil, resistance of the coil. तो इंड्यूस्ड ईएमएफ आपके पास क्या है, इंड्यूस्ड ईएमएफ आपने निकाला है कितना, B naught pi R square into 2T divided by resistance of the coil कितना है, कैपिटल आर है। तो ये आपके पास क्या आ गया, इंड्यूस्ड करंट आ गया। तो दो चीज़ें यहाँ पे पूछी जाती हैं, पहली चीज़ पूछी जाती है कि इंड्यूस्ड करंट क्या होगी, दूसरी चीज़ इंड्यूस्ड ईएमएफ। एक चीज़ और पूछी जाती है, इंड्यूस्ड चार्ज भी पूछा जा सकता है। तो इंड्यूस्ड चार्ज को हम क्या लिखेंगे, dQ by dt लिख देंगे और फिर इसको क्या करेंगे, इंटीग्रेट करके ये सारी चीज़ें निकाल लेंगे। राइट it down, लिख ले, पॉज करके लिख लिया करें। ऑलराइट, तो अब बात कर रहे हैं कि अगर मान लें कि एक दो क्वेश्चन से और बात करें, अगर मान लें कि फैराडेज लॉ में सपोज हमारे पास एक ऐसी कॉइल है, ऐसे करंट I बह रहा है, सपोज I हमारे पास करंट बह रहा है, इनफाइनाइट स्ट्रेट वायर है, इन्फिनिटी जो है करंट I है, आई की जो वैल्यू दिया था it is the function of I naught T cube दिया है, आई not T cube या टी स्क्वायर मान लें, I naught T square. Alright, अब यहाँ पे ये जो वैल्यू दिया है यहाँ पे इस पॉइंट पे पूछ रहा है ऐसे, यहाँ पे इसकी जो रेडियस दिया है वो ए दिया है और ये जो दूरी दिया है, ये जो दूरी दिया है वो एक्स दिया है। ऑलराइट, तो अब मुझे पता है कि अगर इनफाइनाइट स्ट्रेट वायर है जिसमें current I is the function of time है और ये दूरी एक्स है, ये दूरी क्या है, एक्स है, तो यहाँ पे बोल देता है x is much much greater than h compare to a। मतलब हम यहाँ पे इसके इन रिस्पेक्टिव हम क्या मैग्नेटिक फील्ड क्या ले सकते हैं, कांस्टेंट ले सकते हैं। ऑलराइट, तो हमें क्या चाहिए था कि इस वाले में इंड्यूस्ड करंट भी बताइए, इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन भी बताइए, find out direction of induced current and magnitude of induced current. दो चीजें पूछा, magnitude of induced current, Induced current. तो अगर इसकी रेडियस, इसका रेजिस्टेंस कैपिटल आर ओम है, सपोज कैपिटल आर ओम है, तो मुझे क्या पता है, मुझे बस इतनी बात पता है कि यहाँ पे बी की वैल्यू कैसे लिखी जाए। बी की वैल्यू लिखने के लिए आपको इनफाइनाइट स्ट्रेट वायर के लिए मैग्नेटिक फील्ड एक्स दूरी पे पता है कि बी जो होता है mu naught divided by 2 pi I by x होता है, आई बाई एक्स। ऑलराइट, तो ये हमारे पास कॉन्सेप्ट है। तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड चूंकि अगर आप ध्यान से देखें तो dl cross r magnetic field अंदर है, इस जगह हर जगह मैग्नेटिक फील्ड इनसाइड है और यूनिफॉर्म है। क्या है? यूनिफॉर्म। यूनिफॉर्म क्यों? क्योंकि आपने ये मान लिया, एज्यूम कर लिया, ये दूरी बहुत बड़ी है, बहुत छोटी है, ठीक। तो आप ईएमएफ के लिए क्या लिखेंगे? ईएमएफ बराबर d by d t of phi, phi मतलब b into ए, बी की तो वैल्यू आपने लिख दिया mu naught by 2 pi, I के जगह पे ये I naught t square, I naught t square area, area of the loop क्या लिखोगे? B into area of this loop, cross section area of this loop क्या हो जाएगा? पाई इंटू ए स्क्वायर। और कॉस ऑफ थीटा की वैल्यू जीरो पकड़ लें क्योंकि नेगेटिव जो आप जो भी वैल्यू नेगेटिव है उसको पॉजिटिव कर देगा। तो यहाँ पे ईएमएफ की क्या वैल्यू हो जाएगी? अगर इसको देखें बहुत सारी चीज़ें कांस्टेंट दे, पाई पाई तो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे mu naught divided by 2 I naught बाहर इंटू ए स्क्वायर बाहर, अंदर क्या बचा d by d t of t square. तो यहाँ पे mu naught by 2 I naught a square into 2t आ गया। क्या आ गया? 2t। तो अगर यहाँ देखें 2 2 क्या हो जाएगा? कैंसिल आउट, तो वैल्यू क्या हो जाएगी? Mu naught divide mu naught I a square into t। ये आपके पास क्या आ गया? ये आपके पास ईएमएफ आ गया। अगर ईएमएफ आ गया, मुझे क्या पूछा था? डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट, पहले डायरेक्शन भी देख लेंगे, डायरेक्शन तो आसान है। तो यहाँ पे अगर आई बढ़ रहा है इन रिस्पेक्टिव ऑफ टाइम, तो इसका मतलब मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ बढ़ रहा है। अगर अंदर की तरफ बढ़ रहा है तो कैसा होगा? एंटी क्लॉकवाइज, ताकि ये घटाना चाहेगा, क्या करेगा? इसको घटाना चाहेगा बाहर की तरफ करके। ऑल राइट, तो मुझे क्या पता चल गया? ईएमएफ इंड्यूस्ड ईएमएफ आ गया, मतलब इसमें एक बैटरी लगी है जो करंट बहेगी। अब उस करंट की वैल्यू क्या होगी? तो उसको बोलते हैं इंड्यूस्ड करंट। क्या बोलते हैं? Induced current. आपने जैसे देखा induced EMF divided by resistance of the coil, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ आपको मिल गया है क्या? Mu naught I A square I naught A square I naught A square T divided by capital R। ये आपके पास क्या मिल गया है, this is the value of induced current. क्या मिल गया, this is the value of induced current. समझ में आ रहा है ना? तो एक एक चीज़ें आराम से मस्त तरीके से एंजॉय करते हुए समझेंगे, तो पॉज करके लिख भी लिया करें। मेरे प्यारे बच्चों, अगर आपको चीज़ें अच्छी लग रही हों तो ज़रूर फीडबैक देना, ठीक है। बहुत मेहनत की जा रही है आपके लिए, स्पेशली आपके लिए लॉकडाउन है, चीज़ें बंद हैं, तो आपके लिए ही सारे कंटेंट तैयार कर रहे हैं। पूरे चैनल पे क्लास 11 तो क्लास 12 के धीरे धीरे सारी चीज़ें अपलोड हो रही हैं, लगभग 10 चैप्टर क्लास 12 के लगभग हो चुके हैं। तो अगर हम बात करें, जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं सारी चीज़ें। अगर हम बात करें कि सर यही सेम क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर अगर सेकंड से बात करें कि मान लीजिए कि सर ये इनफाइनाइट स्ट्रेट वायर था, ये लूप ऐसे थी, लूप is like this. अगर लूप ऐसे है, यहाँ से ये दूरी ए है, क्या है ए, और ये स्क्वायर लूप है, ये भी एल, ये भी एल, ये भी एल, ये भी एल। अब यहाँ पे ये इसको इग्नोर नहीं किया जा सकता, L is much sufficient, L is much sufficient as compare to A। L को इग्नोर नहीं किया जा सकता, ये इनफाइनाइट स्ट्रेट वायर है, I equal to I naught T square मान लो। अब लूप है आपके पास A B C D, current बह रहा है ऐसे, सॉरी इसमें करंट नहीं बहता, this is induced current, direction of induced current यहाँ पे आएगा। तो देखते हैं डायरेक्शन ऑफ, पहले यहाँ पे भी वही सेम चीज पूछा, determine direction of induced current, direction of induced current and magnitude of induced current, direction and magnitude of induced current दोनों पूछा था। तो डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड कैसे बताएंगे वो उसको कॉन्सेप्ट को सीखेंगे। मुझे पता है कि आई ऊपर जा रही है, आई बढ़ रही है, इसका मतलब क्या है, dl cross R, B अंदर होगा और बी जो है अंदर है सर, लेकिन ये यूनिफॉर्म नहीं है, ये नॉन यूनिफॉर्म है, ठीक है। मुझे पता है कि ये जो बी की वैल्यू है वो इंक्रीज हो रही है इनसाइड, तो अगर बी इंक्रीज हो रही है तो इसका मतलब एंटी क्लॉकवाइज चलेगा, current, ऐसे एंटी क्लॉकवाइज तो करंट चला, ठीक है, बढ़िया है। लेकिन हमारे पास सर बी यूनिफॉर्म नहीं है, नॉन यूनिफॉर्म है। क्यों? क्योंकि इस बार एल को ये बराबर नहीं लिख सकते। ये दूरी अगर आप देखें तो ये काफ़ी बड़ी दूरी है और ये वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड है, क्योंकि आपने पढ़ा है कि म्यू नॉट जो मैग्नेटिक फील्ड होता है due to infinite straight wire mu naught by 2 pi I by x पढ़ा है, ये पढ़ा है ना, या आई बाई are पढ़ा होगा, where R is the distance from the infinite wire. तो यहाँ पे हर जगह वैल्यू अलग अलग है, यहाँ पे अलग, यहाँ पे अलग, यहाँ पे अलग, हर जगह वैल्यू अलग अलग है। तो करने का तरीका मैं बता रहा हूँ, ध्यान से सुने मेरे प्यारे बच्चों। एक एक्स पे जा करके डी एक्स स्ट्रिप काट लें, एक्स पे जा करके, एक्स पे जाके डी एक्स लेंथ का एक स्ट्रिप काट लें, और ये छोटी सी जो स्ट्रिप आपने काटा ना, इस छोटी सी स्ट्रिप पे जो छोटा सा dB होगा या छोटा सा d phi होगा वो लिख डालो, ठीक। तो यहाँ पे जो छोटा सा dB हुआ वो हम पहले लिख रहे हैं, ठीक, या छोटा सा d phi है वो लिख दें। d phi की वैल्यू b into ए, तो यहाँ पे b कितना, mu naught divided by 2 pi I by x। एक तो ये आ गया mu naught by 2 pi I by x, ये तो छोटा सा b आया, इसका एरिया कितना आएगा, L into d x, d x strip है, एरिया क्या हो जाएगा L into D x. ये आपके पास छोटा सा d phi आया। अब आई not T square भी लिख सकते हैं, आई not T square भी लिख सकते हैं आई के जगह पे। ये छोटा सा d phi आया। अब इस छोटे से d phi में हमें पूरे पे चाहिए था, यहाँ से लेके यहाँ तक चाहिए, तो इंटी जो जीरो से लेके टोटल फ्लक्स फाई है, टोटल फ्लक्स फाई है। तो अगर आपको यहाँ पे इंटीग्रेट करना पड़े तो कहाँ से स्टार्ट हो रही लूप वो देखें और कहाँ को एंड हो रही वो देखें। तो कहाँ से ए से चालू हो रही है लूप, कहाँ को ख़त्म हो रही है, ए प्लस एल तक जा रही है। तो यहाँ पे जो जो चीज़ें कांस्टेंट हैं उसको बाहर ले आएँ, जो जो चीज़ें क्या हैं कांस्टेंट हैं वो उसको बाहर ले आएँ। तो बेसिकली पहले हम ये करने के पहले, ठीक है, all right, is it okay, yes all right. तो यहाँ पे d phi जो हमने लिखा, d phi total flux हम लिख रहे हैं, फ्लक्स मिल जाएगा तो EMF मिल जाएगा, ऑल राइट। तो यहाँ पे d phi का integration phi, upper limit phi हो गया, लोअर लिमिट जीरो। यहाँ पे क्या वैल्यू है, म्यू नॉट बाई 2 पाई, यहाँ पे आई not constant है, divided I naught T square भी कांस्टेंट है, तो यहाँ पे वैल्यू क्या हो गई 1 बाई एक्स, एल भी कांस्टेंट है तो यहाँ पे भी एल लिख लें।
यहाँ पे भी ए से लेके यहाँ पे हो गया I naught by mu naught by 2 pi I t square L। यहाँ पे अब वैल्यू क्या आई, 1 by integration of 1 by x d x, तो इसको एल एन एक्स बोलते हैं, ए से लेके ए प्लस एल तक। तो यहाँ पे mu naught by 2 pi I naught t square L, यहाँ पे 1 बाई एक्स डी एक्स को एल एन एक्स, तो ln of upper limit minus lower limit, तो वैल्यू क्या हो जाएगी ln of a plus x minus ln of a, तो ln a plus x minus ln a, value क्या होती है, वैल्यू हो जाएगी log ln a minus ln b, ln a by b आप जानते हो। ऑलराइट, तो यहाँ पे वैल्यू क्या आ जाएगी आपके पास, जो टोटल फ्लक्स आएगा वो क्या आ जाएगा, mu naught by 2 I naught t square L, alright, ln of a by b, तो a plus x divided by a, ये आ गया, ये आपके पास फ्लक्स आ गया। अब इसको क्या करेंगे, अगर आपको ईएमएफ चाहिए तो ईएमएफ के लिए क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट कर देंगे। तो ईएमएफ आपके पास क्या हो जाएगा, ईएमएफ बराबर d phi by d t, t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट के बाकी सारी वैल्यू कांस्टेंट है, तो mu naught by 2 pi cancel out, yes pi pi is remaining, pi pi is not cancel out, yes. तो यहाँ पे आपके पास mu naught by 2 pi I naught L ln of a plus x by a, t square का क्या हो जाएगा, 2t हो जाएगा, क्या हो जाएगा 2t। अब 2 2 काट देंगे तो ये आपके पास क्या हो गया, ईएमएफ हो गया। तो अगर आपको आई चाहिए तो EMF divided by resistance of the loop, अगर इसका resistance suppose capital R ohm दिया है तो इसको डिवाइड कर देंगे तो वैल्यू क्या, mu naught by pi I naught L ln of a plus x by a into t divided by क्या हो जाएगा, कैपिटल आर। तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, इंड्यूस्ड करंट, क्या हो जाएगा, मैग्नीट्यूड ऑफ इंड्यूस्ड करंट। तो ये कॉन्सेप्ट हैं जिसको आप यूज करके मतलब कहीं पे भी induced current, induced electric field, ये सारी चीज़ें निकाल सकते हैं। समझ में आ रहा है ना मेरे प्यारे बच्चों, समझ में आ रहा है तो ज़रूर शेयर करें अपने दोस्तों के बीच ताकि उनको फ़ायदा हो सके जो जेई या आईआईटी जेई या नीट की तैयारी कर रहे हैं। तो अब बात कर रहे हैं कि मान लीजिए कि सर हमारे पास एक ऐसा सिस्टम था, अच्छा क्वेश्चन है, मेरे पास एक ऐसा सिस्टम है कि ये एक लूप है ऐसे, ये सर लूप थी। ऑलराइट, मान लीजिए कि मैग्नेटिक फील्ड किसी यहाँ पे करंट I थी, करंट I की जो वैल्यू है वो आई यहाँ पे फिक्स्ड है, आई क्या है, फिक्स्ड है। तो अगर यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड जो है ये भी सिर्फ वेरिंग, अगर यहाँ पे ये बात बोलते हैं कि ये जो दूरी है, ये रेडियस जो है ए है, ये दूरी आर है और R is much much greater than as compare to A, तो यहाँ पे बी क्या लिया जा सकता है, कांस्टेंट लिया जा सकता है, इसमें कोई बुराई नहीं है। तो अगर ऐसा है तो मुझे ये भी बात पता है कि अगर ये लूप ओमेगा से घूमे, कितने से, ओमेगा से, तो इसका एक बात बताएं, क्या इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा या इंड्यूस्ड करंट आएगी, ये भी सोचने वाली बात है ना। कल जैसे मैंने आपको बताया था कि अगर लूप ऐसे घूम रही है और मैग्नेटिक फील्ड भी कांस्टेंट है, लूप ऐसे ऐसे घूम रही है, कोई इंड्यूस्ड ईएमएफ नहीं होगा, क्योंकि इस जब तक फ्लक्स नहीं चेंज होगा तब तक ईएमएफ इंड्यूस्ड नहीं होगा। फ्लक्स चेंज तीन बातों पर डिपेंड करता है। पहली चीज़ बताया था मैग्नेटिक फील्ड चेंज होना चाहिए, दूसरी चीज़ बताया एरिया चेंज होना चाहिए, तीसरी चीज़ बताया बी और ए के बीच का एंगल चेंज होना चाहिए। ऑलराइट, तो यहाँ पे कोई चीज़ नहीं चेंज हो रहा है क्योंकि लूप ऐसे रोटेट कर रहा है। हाँ, लूप तब कंसीडर किया जाता कि अगर मान लेते कि सर ये हमारे पास करंट थी, ये हमारे पास करंट I बह रही है और यहाँ पे लूप रखा है, क्या रखा है, लूप, और लूप का जो एक्सिस ऑफ रोटेशन है वो ये है, ऐसे लूप रोटेट कर रही है इस वाले प्लेन पे ऐसे। तो अगर लूप ऐसे रोटेट हो रही है ऐसे, तो यहाँ पे बी और ए के बीच का एंगल चेंज होगा। तो सारी चीज़ें आप लिख सकते हैं, सारी चीज़ें, फिर इंड्यूस्ड ईएमएफ आएगा, डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड ईएमएफ। तो let us suppose कि मान लेते हैं कि जब t बराबर 0 था तो लूप जस्ट स्टार्ट हुई है, मतलब ओमेगा 0 की वैल्यू क्या थी, 0। अगर t समय पे बात देखें तो ओमेगा बराबर थीटा बाई टी पड़ा है, तो थीटा बराबर कितना घूम गया, ओमेगा टी। ये लूप कितना घूम गया, ओमेगा टी। अच्छा, लूप के अंदर यहाँ पे dl cross r magnetic field हर जगह इनसाइड होगी, मैग्नेटिक फील्ड इनसाइड हर जगह, और मैग्नेटिक फील्ड बी की जो वैल्यू है वो यूनिफॉर्म, मैं मान लेता हूँ कि जो ए की वैल्यू है वो it is much much less than as compare to दूरी एल, ठीक। तो यहाँ पे बी यूनिफॉर्म मान लेते हैं। तो मुझे पता है कि जो फ्लक्स होगा that is B into A cos of theta, आपने पढ़ा है mod B mod A cos of theta. तो बी की वैल्यू तो uniform, area of the loop अगर मान लें कि ये दूरी ए है तो पाई ए स्क्वायर, pi A square, या area of the loop A ही है। Cos of theta, cos of theta की जगह पे ओमेगा टी, ये आपके पास फ्लक्स आ गया। क्या आ गया? फ्लक्स। अच्छा, बी और ए के बीच का एंगल यहाँ पे चूंकि चेंज हो रहा है समय के साथ, समय चेंज हुआ तो थीटा चेंज हुआ, थीटा चेंज हुआ तो बी और ए के बीच का एंगल चेंज हुआ। तो अगर आप ईएमएफ लिखना चाह रहे हैं तो वैल्यू क्या होती है, d phi by d t। Minus से कोई मतलब नहीं होता, it is अगर मैग्नीट्यूड वाइज तो ये value d phi by d t। तो यहाँ पे एक्चुअली अगर यहाँ पे आप लगाते हैं तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, बी इंटू ए, एरिया वही रहने दें अभी, कॉस थीटा का माइनस साइन थीटा का तो मॉड लगेगा, तो वैल्यू क्या हो जाएगी, साइन ऑफ थीटा, और थीटा की जगह पे ओमेगा आ जाएगा। यहाँ पे बी ए ओमेगा आ गया साइन ओमेगा टी, तो ईएमएफ की वैल्यू क्या हो गई, B into A into omega sine omega t, sine omega t। अगर n number of turns इसमें, इस लूप में suppose n number of turns हैं, n number of turns हैं, तो N B A omega sine omega t, ये आपके पास ईएमएफ आएगा। क्या आएगा? ईएमएफ। जैसा कि आप जानते हो कि ये साइनोसाइडल कर्व है, कैसा है? साइन कर्व है, N B A omega sine omega t, इसको बोलते हैं ई नॉट, इसको बोलते हैं पीक इंड्यूस्ड वोल्टेज या पीक वोल्टेज भी बोलते हैं, इसको बोलते हैं ई नॉट. तो अगर ऐसा होता है तो आप जानते हो कि एसी करंट, कौन सी current? AC current. AC current में क्या होता है, AC is basically E equal to E zero sine omega t। ये आपके पास क्या आ गया, इंड्यूस्ड ईएमएफ आ गया इस वाली लूप में। तो इंड्यूस्ड करंट I बराबर क्या हो जाएगा, E naught by R sine omega t। तो इसको बोलते हैं I zero, इसको बोलते हैं पीक करंट। क्या बोलते हैं? Peak current. तो आई बराबर हम क्या लिख सकते हैं, I zero sine omega t। तो ये दोनों अल्टरनेटिंग करंट, ये मतलब लूप के घूमने से कौन सी करंट जनरेट हो रही है, एसी करंट जनरेट हो रही है। कौन सी करंट? ये दोनों इक्वेशन किसकी है, अल्टरनेटिंग करंट की। अगर इसका ग्राफ बनाएं, अगर इसका ग्राफ बनाएं हम एसी में, तो आपको पता है कि ये अल्टरनेटिंग करंट है, साइनोसाइडल वेव, कौन सी साइन वेव या साइनोसाइडल वेव भी बोलते हैं। तो इस तरीके से आपके पास इनका ग्राफ आएगा, ये this is sinusoidal wave, ठीक। यहाँ पे आपके पास ई, यहाँ पे थीटा, थीटा बराबर ओमेगा टी। तो यहाँ पे इसको बोलते हैं पीक करंट, पीक वोल्टेज यहाँ पे है, पीक वोल्टेज। तो करंट क्या होगा, EMF divided by resistance. R की वैल्यू ज़्यादा होगी तो ये क्या होगा, कम हो जाएगा, मतलब करंट तो कहीं यहाँ पे इसके नीचे ही चल रही होगी। तो इस तरीके से सेम फेज है, फेज should be same.
इस तरीके से ये जो ब्लू वाला है ये है करंट का, आई का ग्राफ है, किसका है, आई का, और ब्लैक वाला किसका है, वोल्टेज का, वोल्टेज का ग्राफ है। तो यहाँ पे V equal to E0 sin omega t and I equal to I0 sin omega t। तो ये लूप के घूमने से AC पैदा कर रहा है। तो जो आपके घरों में AC आती है, जो सारी चीज़ें सप्लाई हो रही हैं, वो बेसिकली लूप कैसे घूमता है, हाइड्रो पावर प्लांट से ऊपर से पानी गिराया जाता है, फिर लूप घूमती है अपने आप। तो ये नेचर हमने हमें दिया है, मतलब चाहे हाइड्रो पावर प्लांट हो या फिर आपने थर्मल पावर प्लांट में देखा होगा, बॉयलर्स जो पानी होता है रिजर्वायर से बॉयलर में लिया जाता है, फिर उसको हीटअप किया जाता है, फिर सुपर हीटेड स्टीम बनाई जाती है, फिर उसको नोजल के थ्रू पास कराया जाता है, किस पे, लूप को घुमाने के लिए, टरबाइन बेसिकली बोलते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है नेचर ने हमें दिया है। जैसे जो पहाड़ से नदियाँ गिरती हैं नीचे तो उसमें पोटेंशियल एनर्जी होती है, तो लूप रख देते हैं, फिर वो क्या होती है कि लूप घूमने लगती है, लूप घूमेगी तो करंट बनना चालू हो जाए, वही एसी करंट आपके घरों तक आ रही है। इसके लिए हम कोई एडिशनल सप्लाई नहीं दे रहे हैं, न कुछ कर रहे हैं। ये जो एनर्जी मुझे मिल रही है नेचर के थ्रू मिल रही है, ऐसा नहीं कि मेरे पास हम एनर्जी बना रहे हैं। हाँ ये है कि थर्मल पावर प्लांट में जैसे आप अगर आप स्टीम बना रहे हो तो उसके लिए कोयला जो है, जो भगवान ने दिया है कोयला, वो भी देखा होगा, मतलब बेसिकली हीटअप के लिए यूज किया जाता है, हीटिंग पर्पज़ के लिए यूज किया जाता है वाटर को। तो जितने भी इसको बोलते हैं थर्मल पावर प्लांट, क्या बोलते हैं, थर्मल पावर प्लांट, जैसे अहमदाबाद में है या फिर मतलब डिफरेंट डिफरेंट जगह पे मतलब थर्मल पावर प्लांट लगाए गए हैं। लेकिन अगर हम नॉर्थ इंडिया में देखें तो मेजॉरिटी केस में आपको हाइड्रो पावर प्लांट दिखेंगे। जैसे या उत्तराखंड में देख लें तो हाइड्रो पावर प्लांट हैं जितने भी देख लें, ठीक। तो इस तरीके से आपका पूरा जो है अल्टरनेटिंग करंट जनरेट हो रहा है और आपके घरों तक एसी सप्लाई आ रही है बगैर कोई एनर्जी लगाए, ठीक। जो भगवान ने दिया है उसी को, उन्हीं का यूज करके और ह्यूमन रिसोर्सेज यूज करके आपके घरों तक सप्लाई आ रही है। तो मतलब फिजिक्स ऐसे ऐसे समझें कि ये सारी चीज़ें हम मतलब बना रहे हैं और इसका उपयोग कर रहे हैं। अब हमारी जिम्मेदारी बनती है कि उस नेचुरल रिसोर्सेज को जितने भी आप अपने पास हैं उसको कंजर्व करें, कम यूज करें या फिर जो ज़रूरी है वही यूज करें, ठीक है। तो मेरे प्यारे बच्चों, आज का लेक्चर कैसा लगा ज़रूर फीडबैक में ज़रूर बताएं और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें चीज़ें, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you all of you.